शारुक नाम के बदमाश ने एक आदीवासी यूवती को जान से मानने की धंकी देकर उसके साथ दुशकर्म किया पुलिस ने इस मामले में ततकाल एक्षन लेते हुए आरोपी शारुक को गिरफतार कर लिया है सत्वास के गांटा फोर थाना छेतर में शारुक नाम के बदमाश ने एक आदीवासी यूवती को जान से मानने की धंकी दी और उसे हरसुत के जंगलों में लेगिया जहां शारुक ने जबजस्ती उसके साथ दुश्करम किया जिसकी बाद पीडिता ने अपने परिवार के लोगों को जानकारी दी और वो उसे लेने पहुचे पीडिता ने बताया कि शारुक ने उसे शादी का जहांसा देकर पहले भी कई बार उसके साथ जबजस्ती शारिरिक संबंद बनाए इस घटना का पता चलते ही आक्रोशित होकर हिंदू संगठन के युवा कारेकरता थाने पहुचे एवं लड़की को न्याय दिलाने की बात कही। काटाफोर थाना प्रभारी हीना डाबर ने बताया कि आरोपी शारुक के खिलाफ पीडिता के बयान के आधार पर कारवाईश शुरू कर दी गई है। इसने बताया कि लोगार्डा का एक लड़का है शारुक काई कि रिपोर्ट करी और साथ में ये भी बताया कि आरोपी द्वारा उसके साथ तेल बार गदर काम हुआ है। तो इस पर अपराद संजीबत हो जया है। रबिंदरनाथ तैग और उनिवर्सिटी भूपाल अल्लॉकिंग पोटेंशिल आप देख रहे हैं डखल न्यूज अल्लॉकिंग